हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो है आपकी 26 नवंबर 2024, 26 नवंबर 2024 के current affairs के क्वेश्चन। तो इस वीडियो में आपको कराए जाएंगे 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है आपका, हाल ही में भारत ने संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन में ग्लोबल साउथ के लिए कितने अरब डॉलर के नए जलवायु वित्त पैकेज को खारिज कर दिया है? तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, 300 अरब डॉलर। क्वेश्चन नंबर टू, किस मंत्रालय द्वारा 25 नवंबर को नई दिल्ली में अब कोई बहाना नहीं नामक राष्ट्रीय अभियान का शुभारंभ किया गया है? तो ये किया गया है केंद्र महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा, option C. Question number three, हाल ही में कहाँ भारत के पहले संविधान संग्रहालय का उद्घाटन हुआ है? तो ये हुआ आपका हरियाणा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, हरियाणा में पहले संविधान संग्रहालय का निर्माण हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में कहाँ जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भूख एवं गरीबी के खिलाफ वैश्विक गठबंधन की आधिकारिक शुरुआत की गई है? तो ये की गई है आपकी ब्राजील में, ऑप्शन बी। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भूख एवं गरीबी के खिलाफ वैश्विक गठबंधन कहाँ किया गया? Brazil, option B. Question number five, हाल ही में राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो राष्ट्रीय cadet corps NCC, national cadet corps, इसने अपना छिहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया गया है, foundation day, option B. Question number six, हाल ही में कहाँ हज सुविधा ऐप 2.0 लॉन्च किया गया है? तो हज सुविधा ऐप 2.0 जो है वो नई दिल्ली में लॉन्च किया गया है, option B. Question number seven, हाल ही में किस देश ने राष्ट्रीय सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए पहला एआई डेटा बैंक लॉन्च किया है? एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो ये किया है भारत ने, option C. Question number eight, हाल ही में किसने नई दिल्ली में वैश्विक सहकारी सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो वैश्विक सहकारी सम्मेलन का उद्घाटन जो है नई दिल्ली में प्रधानमंत्री जी ने, नरेंद्र मोदी जी ने किया है, तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली आधुनिक और आत्मनिर्भर गौशाला आदर्श गौशाला का उद्घाटन किया गया है? तो आदर्श गौशाला का उद्घाटन जो है वो मध्य प्रदेश में किया गया है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर दस, प्रतिवर्ष भारत में किस तारीख को संविधान दिवस मनाया जाता है? तो संविधान दिवस जो है वो 26 नवंबर को मनाया जाता है, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हाल ही में कहाँ ओडिशा पर्व 2024 का आयोजन हुआ है? तो ओडिशा पर्व 2024 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है, ऑप्शन ए।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कचरा संग्रहण कर की वसूली बंद कर दी है? तो कचरा संग्रहण कर की वसूली जो है वो आंध्र प्रदेश ने बंद कर दी है, तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, विश्व स्तर पर कौन सा देश कोकिंग कोयले का सबसे बड़ा आयातक है? तो कोकिंग कोयला जो है वो भारत जो है सबसे बड़ा आयातक है कोकिंग कोयले में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हाल ही में वैश्विक मृदा सम्मेलन जीएससी 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया आपका नई दिल्ली, ऑप्शन बी नई दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हाल ही में किस राज्य ने 30 साल बाद स्थानीय चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों के लिए दो बच्चों का नियम खत्म कर दिया है? तो ये क्या आपका आंध्र प्रदेश, ऑप्शन ए। 30 साल के बाद जहां जो है दो बच्चों का नियम पहले चलता था कि जो भी उम्मीदवार चुनाव लड़ेगा वो उसके दो बच्चे होने चाहिए, लेकिन अब ये नियम जो है वो खत्म कर दिया गया है आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो ये थे आज के 15 इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन। अगर क्वेश्चन पसंद आए हों तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।